Check this.
आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं pregnancy के दौरान कच्चा पपीता क्यों नहीं खाना चाहिए। Why raw papaya is not safe in pregnancy.
Hi everyone, welcome to Medpharmacy, this is Rakesh. So अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे। सो लेट्स स्टार्ट the.
क्या होता है पपीता में कि pregnancy में नहीं खाना चाहिए और pregnancy में नुकसानदायक होता है, इस चीज़ को समझेंगे। सो, पपीता एक फल है जिसमें कहे तो सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, वो भी पका पपीता में। pregnancy के दौरान हम पका पपीता खा सकते हैं जिससे कोई नुकसानदायक नहीं होता है और खाना भी चाहिए। अगर इसे बट कच्चा पपीता जो कि pregnancy में नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कच्चा पपीता के अंदर लेटेक्स और पेपेन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो कि एक क्या है, एक्टिव मॉलिक्यूल्स है, किसमें, Raw Papaya में। अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है और वो कच्चा पपीता खा लेती है तो क्या होगा कि उसका जो गर्भाशय है, जहाँ पे बच्चा पल रहा है, जहाँ पे फीटस इम्प्लांट होता है, जिसे बच्चेदानी बोलते हैं, यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन बढ़ जाएगा, जिससे मिसकैरेज तो नहीं होगा बट होने की संभावना होती है। देखा गया है कि 100 में से 10 महिलाओं को मिसकैरेज की समस्याएँ हुई है गर्भावस्था के दौरान कच्चा पपीता खाने से। सो पॉसिबल है, इसीलिए डॉक्टर इसे अवॉइड करते हैं या फिर मना करते हैं कि ड्यूरिंग द pregnancy कच्चा पपीता नहीं खाना चाहिए। डैट मीन्स कच्चा पपीता ना खाएँ तो बेहतर है। एक तो कच्चा पपीता यूट्रस को कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा देता है, बढ़ा रहा है, साथ ही बच्चा के डिस्कम्फर्ट बढ़ रहा है और बच्चा में क्या होता है, डिस्कम्फर्ट बढ़ रहा है, इसलिए बोला जाता है कि कच्चा पपीता नहीं खाना चाहिए ड्यूरिंग द pregnancy.